आपका आपका आपकी अपने सीटी मंटेशरी स्कूल सिवान की जीटूब चनल पर और मैं अंकीत अनन आज आपको कुछ प्रमुख पौधों एवं जनतूँख बारें बताने वला हूँ कुछ main plants and animals के बारें में बात करने वाला हूँ जो की परिक्षा के दृष्टी से बहुत important हैं सांतिता जो है वो उनसे हमें बहुत सारे उप्यों की बस्तुएं प्राप्थ होती हैं जैसे की बात करो तो रबबर चाय कॉफी को ठीक है लेकिन उससे पहले मैं आपको एक important जनका हैंगे ठीक है चलिए start करता हूँ मैं बता रहता था पहला important बस्तु जिसका नाम है आपका रबबर तो रबबर जो है इसको ध्यान देजिए कि लिए आपका प्राप्थ होता है ही ब्रोसिलियंसिस नाम के जो है एक पौधे से जो कि इसका एक scientific नाम है और इसको आप लोग तस्वीर में देख सकते हैं ऐसे ही दूसरा एक बस्तु का बात करूँ जिसका नाम है आपका चाय तो चाय जो है एक प्याप अपदार थे जो कि आम बात है मतलब कि मैक्सिमुम घरों में जो है यह उप्योग लिया जाता है प्याप अपदार के रूप में तो यह जो है कोफिया इरेवी का नाम के प говорит से पौदय से पिरफ्यर में देख सकते हैं ऐसे ही बात करों कोक करें नाम के परDIOता है जिसका आप देख सकते हैं ऐसे ही मैं बात करूं आगे तो आगे जो है हमista बात करने वाले हैं तंभाकू के बारे में तन बाद दार द इना के जो प्राप्त होता है, so next बात करता हूँ, अगर तुलसी का है, तो तुलसी के बारे में कौन नहीं जानता है, ये जो हमारे अधिकांस घरों में देखने को मिल जाएगा, जो कि एक औसधिये घुंड से भरपूर पौधा है, इसका बहुत सरे जो है औसधिये उपयोग में लाते ह हैं, ऐसे ही बात करूँ, तो इसका बात करते हैं, तुलसी का जो आपका साइंटिफिक नेम है, वो आपका क्या है, तो वो है आपका ओसिमम सेंक्टम, नारियल का बात कर जाए, तो ये आपका मनुस्य के लिए काफी लफदायक ब्रिक्च है, इवन ये बहुत काफी जादा मातरा में जो है अपका लफदायक है, इसका बहुत सरा उपयोग हमारे दैनिक जीवन में है, जैसे के हम लोग इसको पीते हैं, ठीक है, इसका लाओ जो हम लोग इसको खाते हैं, मतलब कि खाना जब बनाते हैं, तो उसमें जो इसका उपयोग होता है, तेल करूप में, इस तरीके से इसका बहुत सारा आउसदी तरीके से अगर साइंटिफिक नेम पूछ जाएगा तो आप लोग बताएंगे बॉम्बेक्स मोराई ठीके और यह सहतूत के प्रीड़ों पर पाला जाता है ऐसे 서haad करो में च्हाद का तो सहथ आपका मधुमक्रियों के 36 से प्रापति यह जाता है और यह जो सहथ होता है इसमें आपका तो मुख्यदी से अपका यह से करबाइडर होता है करबाइड़ का भी तीन रूप आप जिया रखिए फ्रक्टोज 4-47% मिलता है गुलकॉज आपका ब लाख के किट से प्राप्त होता है जिसका कि आपका scientific name है लासिफर लैका फिर बात करते हैं हम लोग मोती का तो ध्यान देजे के मोती जो है यह आपका pearl oyster pink tada नाम के एक समुदरी प्राणी से प्राप्त होता है और इन सब के अलावा जो है मैं कुछ आप लोगों को मचलियों के बारे में बता दूँ स्वक्ष पानी में रहने वाली मचलियों और जो आपका समुदरी मचलियों के बारे में जो कि हमारे लिए बहुत ही important होती है तो इसमें आपका है रोहू, मालही, कातला, कालबारू, मागोर, सिंहारा यह जो है आपका fresh water fishes है ऐसे ही मैं बात करूँ इल का तो इल है, हिलसा है, बॉंबे डॉक है, सालमोन है, प्रॉमफेट है, इस तरीके से साडिना है, यह सब जो है आपका समुदरी मचलिया है, ठीक है, जो काफी important है, आप लोग इसको भी ध्यान रखेंगे कि कौन सा जो है स्वक्ष जल में रहती है मचली और कौन सा जो है आ आपका टीवी यानि के तपेदिक हो जाएगा, इस तरीके से बात करूं तो आपका जो हो जाएगा, मैस्टिटिस, सालमोनिलोसिस, ठीक है, और यह तो आपका तीनों हो गया, बैक्टिरियल डिजीज, वही बात करेंगे लोग, वाइरल में आपका आजाएगा, पैर पकने वाला और मुहु पकने वाला रोग, जिसको पैर पका मुहु पका रोग बोलते हैं, इस तरीके से आपका हो जाएगा, रिंडर पेश्ट, इस तरीके से आपका हो जाएगा, तो यह आपका जो है, वाइरल डिजीज है, ठीक है, अब नेक्स्ट मैं बात करता हूँ, कुछ इसमें से ही आपका जो है, यह हो जाएगा, एसपर जीलोसिस, या फिर जो है, रानिक है, या फिर जो है, कुराइजा हो जाएगा, एंड नेक्स्ट मैं बात करता हूँ, कुछ इकनॉमिकल इंपोर्टेंस वाले कमन प्लांट्स के बारे में, तो इसमें जो है आपका, सबसे सेटाइवा, मक्का का होता है, जीया, मेज, सोयाबीन का होता है, आपका, ग्लाइसिन, मेक्सराइ का होता है, आपका, सीकेल, सीरेस, आम का बात करूँ, यह सब जो है, आप मैं बात आने वाला हूँ, फल का, तो फल में चलिए बात करते हैं, तो पहला आपका फलो का राजा पुमिल या फिर आप कह सकते हो पाइरस मेलस, चली अब बात करते हैं हम अंगूर का तो अंगूर का जो है आपका हो जाएगा वाइटिस वाइनिफेरा, अम्रूद का बात के जाएगा तो आपका हो जाएगा साइडियम गवाभा, citrus का बात के जगा तो इसका हो जाएगा आपका जो है reticulata, अंजीर का बात के जगा इसका हो जाएगा आपका ficus carica, lichy का बात के जगा तो आपका हो जाएगा lichy chinensis, और एक जो है मुझे मैं भूल गया था actually, तो narial का जो है आपका scientific name क्या होता है जो होता है न, वो होता है आपका cocus neucifera ठीक है तो यह ध्यान रखेंगे और भी देखो बाबू आप लोग के जो है और भी कुछ important जो है scientific name पौधों का जो है मैंने दिया हुआ है तो यह आपको मैं video lecture लंबा ना हो ठीक है और इस वज़े से जो है मैंने आपको PDF में provide कर दिया है मैं एक ही करके मैं नाम बोल दूँगा तो इसे आपको जो आप लोग सिर्फ सुन ही पाओगे मैं कुछ खास तो इसमें समझा नहीं रहा हूं तो इसलिए आप लोग खुद ही पढ़ करके और इसको याद कर लेंगे चुकि इंपोर्टेंट यह सब जो है डेटा मैंने आपको प्रभाइट कियो है PDF में और इन से आपका question पूछा जाता है बहुत सारे competitive एक्जामों में ठीक है इवन आपके जो है बोड के एक्जामों भी पूछा जाएगा ठीक है तो आप लोग जो है विडियो के डिस्क्रिप्शन को और जो है आपके अध्यन समागरियों को जो है यहाँ पर प्रभाइट कराते हैं और आप लोग डिलिज्वेसिस पर आईए और आकर करके यहां से पढ़िए समझे थैंक्यू भेरी मच्छ